राधे राधे मित्रों, आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं सिंह राशि का वार्षिक राशिफल 2019। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं करियर की। करियर में इस साल सफलता पाने के लिए आप लगातार मेहनत करेंगे और करियर में आपको सफल परिणाम मिलेंगे भी, लेकिन इन परिणामों से आप संतुष्ट दिखाई नहीं देंगे। कार्यक्षेत्र में आपका परिश्रम आपको नई पहचान दिलाएगा और आपको नई जगह नौकरी करने का भी अवसर प्राप्त होगा। साल की शुरुआत में आपको करियर के क्षेत्र में बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। कार्य के प्रति आपकी मेहनत और लगन आपके सीनियर्स को भी दिखाई देगी और ऑफिस में आपके कार्यों को सराहा जाएगा। इस दौरान आपकी पदोन्नति भी हो सकती है या फिर सैलरी में इंक्रीमेंट हो सकता है। जनवरी से लेकर के अप्रैल तक का समय आपके करियर के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। हालांकि मई में आपको थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता होगी। इस दौरान किसी भी तरह के विवाद में ना पड़े तो बेहतर होगा, अन्यथा आपकी पिछली मेहनत बेकार जा सकती है। जून में आपको फिर से अच्छे परिणाम मिलने के संकेत हैं। जुलाई, अगस्त और सितंबर में आप अपनी सफलता को लेकर के निराश रह सकते हैं। इस दौरान सीनियर्स के साथ भी आपकी बहस हो सकती है। अक्टूबर में परिस्थितियां सुधरेंगी और आपको पुनः अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। इस समय आपको किसी अन्य कंपनी से कोई जॉब ऑफर भी मिल सकता है और ट्रांसफर भी हो सकता है। साल के अंतिम चरण में परिस्थितियां फिर से आपके लिए ज्यादा अनुकूल नहीं रहेंगी। इस दौरान आपके सहकर्मियों से आपकी अनबन हो सकती है और इसके अलावा कंपनी में कोई व्यक्ति आपके खिलाफ साजिश भी कर सकता है, इसलिए सावधान रहें। आर्थिक जीवन की अगर बात करें तो साल 2019 में आपको आर्थिक जीवन में छोटी-मोटी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी आपको बहुत बढ़िया परिणाम मिलेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और अगर जनवरी को छोड़ दिया जाए तो फरवरी, मार्च और अप्रैल में आपको धनहानि हो सकती है। लेकिन अगर आप आर्थिक मामलों में सावधानी से आगे बढ़ेंगे तो परिस्थितियों से बचकर निकल सकते हैं। उसके बाद अप्रैल से मई तक का समय आपके लिए शुभ संकेत दे रहा है। इस समय आपको आर्थिक क्षेत्र में कोई बड़ा लाभ मिल सकता है और इस दौरान आपकी आमदनी में भी वृद्धि होगी, व्यापार में मुनाफा होगा। आप अपने भविष्य के लिए आर्थिक योजनाएं भी तैयार करेंगे। मई के बाद जून व सितंबर और दिसंबर के महीनों में आपको भरपूर आर्थिक लाभ मिलने के प्रबल योग दिखाई दे रहे हैं और ये मान के चलिए कि इस वर्ष आप धन को एकत्रित करने में कामयाब रहेंगे। वहीं आपके खर्चों पे नजर डालें तो फरवरी और मार्च में आपके खर्चों में काफी वृद्धि हो सकती है और हालांकि फिर भी परिस्थितियां आपके नियंत्रण में रहेंगी। आ, आप संपत्ति को लेकर के अगर कोई कोर्ट में केस चल रहा है तो जो रिजल्ट होगा वो भी आपके हक में आएगा। विदेशी संबंधों से आपको आर्थिक लाभ मिलने की प्रबल संभावना बन रही है और इस वर्ष आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा इस साल आप अपने पुराने उधार भी चुकता कर सकते हैं। यदि बैंक में लोन के लिए आवेदन किया है तो आपका लोन पास हो जाएगा। शिक्षा के विषय में बात करें साल 2019 के लिए तो सिंह राशि के छात्रों के लिए ये साल थोड़ा कमजोर दिखाई दे रहा है। इस साल आपको पढ़ाई में भी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है और पढ़ाई में मन कम लगेगा। किसी कारण से आपकी पढ़ाई प्रभावित होगी। हालांकि जो छात्र प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जनवरी से मार्च तक का समय बहुत अच्छा रहने वाला है। इस दौरान अगर कोई परीक्षा है तो आप उसमें सफल हो सकते हैं। मार्च के बाद पढ़ाई मेहनत की बजाय किस्मत और भगवान के भरोसे ज्यादा होगी। एग्जाम में पास होने के लिए आप ईश्वर से प्रार्थना करने पर ज्यादा यकीन रखेंगे। इस समय आप धार्मिक साहित्य भी पढ़ सकते हैं। नई भाषा को जानने और उसे सीखने में आप रुचि दिखाएंगे। जो छात्र संबंधित कोर्स कर रहे हैं उन्हें इस वर्ष लाभ मिलने की प्रबल संभावना है। तकनीकी शिक्षा को प्राप्त करने में आप रुचि दिखा सकते हैं और इस साल आप कोई कंप्यूटर कोर्स भी कर सकते हैं। बोर्ड परीक्षा में छात्र छात्राओं को सफलता के लिए जमकर मेहनत करने की आवश्यकता होगी। गहन अध्ययन भी आपको सफलता का स्वाद दे सकता है। वहीं जो छात्र विदेश में शिक्षा पाना चाहते हैं तो अप्रैल मई, अप्रैल से मई तक का जो समय है वो उनके लिए काफी शुभ रहेगा। इस समय आप शिक्षा पाने के लिए विदेश जा सकते हैं। उच्च शिक्षा के लिए शुरुआती महीने बहुत अच्छे हैं। बाद में आपको इसके लिए मशक्कत करनी पड़ सकती है। हालांकि सितंबर और नवंबर के समय आपको अच्छा परिणाम वापस से मिलने लगेगा। पारिवारिक जीवन की अगर बात करें तो पारिवारिक जीवन के लिए बहुत ही शानदार साल है ये। परिवार में शांति का माहौल रहेगा, घर में खुशियां आएंगी, घर के सदस्यों के बीच तालमेल और एकता दिखाई देगी। जनवरी में घरेलू परिस्थितियों में हल्का फुल्का उतार चढ़ाव नजर आ सकता है, लेकिन ये परिस्थितियां मामूली समय के लिए ही होगी। माताजी की सेहत दुरुस्त रहेगी और घर की खुशियों को देख करके उनके चेहरे पर मुस्कुराहट बनी रहेगी। भाई बहनों के लिए भी ये साल बहुत अनुकूल दिखाई दे रहा है। पढ़ाई अथवा करियर में उनका प्रदर्शन सराहनीय रहेगा और विदेश जाने की भी प्रबल संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। पिताजी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इस वर्ष पिताजी के करियर में कोई बहुत बड़ी उछाल आ सकती है। हालांकि प्रमोशन के कारण उन्हें घर, घर से दूर भी रहना पड़ सकता है। इस वर्ष सपरिवार आप किसी तीर्थ स्थल पर या कहीं घूमने जा सकते हैं। मई से जून का जो समय है उस समय घर में विवाह जैसे कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है और जुलाई अगस्त में घर में पूजा पाठ जैसे पवित्र कार्य भी आयोजित होते रहेंगे। कभी कभार भाई बहनों के साथ किसी मुद्दे को लेकर के बहसबाजी हो सकती है, लेकिन इसके बावजूद आप सबके बीच प्यार का संबंध यूं ही बना रहेगा।
विवाह और संतान के विषय में बात करें तो वैवाहिक जीवन में साल 2019 में मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। हालाँकि ये साल आपके लिए सामान्य से बेहतर रहेगा। जीवन साथी के साथ रिश्ते बेहतर होंगे और साथ में दोनों के बीच विवाद भी देखने को मिल सकता है। इस वर्ष आपको जीवन साथी के द्वारा आर्थिक लाभ मिलेगा। उन्हें किसी प्रकार की बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। यदि जीवन साथी कहीं पर कार्य करते हैं तो उनका प्रमोशन अथवा सैलरी में इंक्रीमेंट भी संभव है। साल की शुरुआत में साथी की तबीयत खराब हो सकती है। मार्च तक परिस्थितियाँ ज़्यादा अनुकूल नहीं है, अतः इस समय आपको अच्छे परिणाम मिलना मुश्किल है। बच्चों के स्वभाव में बदलाव नज़र आ सकता है। जरा जरा सी बात को लेकर के वे चिढ़ सकते हैं। इस समय उनको, उनके साथ आप दोस्तों जैसा व्यवहार रखिए और अगर संभव हो तो उन्हें परिस्थितियों से अवगत कराते रहें। जीवन साथी आपकी भावनाओं की कद्र करेगा और आप दोनों के बीच अच्छा तालमेल देखने को मिल सकता है। प्रेम जीवन के बारे में बात करें तो साल 2019 में प्रेम जीवन आपका चुनौतीपूर्ण लग रहा है, इसलिए इस साल बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। लव पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर के अनबन हो सकती है या किसी गलतफहमी के कारण आपके संबंधों में खटास भी आ सकती है। कभी कभार अपने रिलेशनशिप से आप असंतुष्ट दिखाई देंगे। इस समय में ऐसी कंडीशंस में अपने मन की बात को दबाएँ ना और यदि साथी के साथ किसी भी प्रकार की कहासुनी हो जाती है तो साथ मिलकर के उसे सुलझाने का प्रयास करें, यानी प्रेम संबंधों में ठंडे दिमाग से काम लें हर बार। स्वास्थ्य के विषय में बात करें तो ये साल आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। साल के शुरुआती महीनों में यानी जनवरी फरवरी में आपको सर्दी जुकाम की शिकायत रह सकती है। आपको शारीरिक थकान एवं ऊर्जा की कमी महसूस होगी। हालाँकि फरवरी मध्य से आपको स्वास्थ्य लाभ मिल सकता है, जबकि अप्रैल से लेकर के सितंबर तक का समय आपके स्वास्थ्य जीवन के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। इस समय आप अपनी सेहत को लेकर के ज़्यादा गंभीर दिखाई देंगे। स्वस्थ दिनचर्या आपको हेल्दी रखेगी और योग और आसन से आप मन को स्थिर और प्रसन्न रखेंगे। दिसंबर में अपनी सेहत का खास ध्यान रखने की ज़रूरत है। इस समय आपको पेट दर्द, अपच, सर दर्द, खांसी आदि समस्याएँ हो सकती हैं। छोटी मोटी बीमारियों को नजरअंदाज ना करें, बल्कि तत्काल उनका उपचार कराएँ। अच्छी सेहत के लिए अच्छी आदतों को अपनाना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए अपने स्वास्थ्य संबंधी अच्छी आदतों का निश्चय ही ध्यान रखें। मानसिक शांति के लिए हो सके तो मेडिटेशन का सहारा लें और इस वर्ष आपके ऊपर काम का प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होगा, इसलिए आराम के लिए भी पर्याप्त समय निकालें। इस वर्ष आपको बुखार और गठिया के रोग के अलावा आँख से संबंधित परेशानी हो सकती है, तो अपनी सेहत को लेकर के किसी भी तरह की लापरवाही बिल्कुल ना बरतें।
ये था साल 2019 का वार्षिक राशिफल सिंह राशि के लिए। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।